A very good morning student. So again we continue our chapter Human Health and Diseases. Okay. In this video our topic is vaccination and immunization. So students ये वर्ड जो है Vaccination ये आपने पहले भी सुना होगा इवन आपको भी आपका भी Vaccination हुआ होगा। ओके, तो Vaccination मतलब होता क्या है? जब हम छोटे रहते हैं तो क्या होता है हमको वैक्सीन लगाया जाता है ठीक है ना? और कहा जाता है कि ये जो वैक्सीन हमको लग रहा है इससे क्या होगा? मतलब कि पर्टिकुलर एक एक डिजीज़ के वैक्सीन होते हैं लाइक हम हमको पोलियो ड्रॉप्स देते हैं ओरली देते हैं ये ठीक है ना? ये किस लिए रहता है? पोलियो वायरस के लिए ताकि पोलियो वायरस अगर हम पे अटैक भी कर रहा है तो उसका काम ना हो पाए मतलब वो हमको पोलियो डिजीज़ ना कॉज कर पाए ठीक है ना? तो ऐसा क्या होता है वैक्सीन में? तो वैक्सीन में क्या होता है जो वायरस के लिए वो वैक्सीन लगाया जाता है उसी वायरस या सिर्फ स्पेशली वायरस नहीं कहेंगे उस डिजीज़ वो डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिज्म उसमें प्रेजेंट होता है ठीक है ना? तो डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिज्म कुछ भी हो सकते हैं लाइक वायरस है बैक्टीरिया है फंजाई है प्रोटोजोआ है एनी ओके तो ये जो डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिज्म है यही क्या होते हैं वैक्सीन्स में होते हैं बट ये थोड़े एटेन्यूएटेड फॉर्म में होते हैं मतलब इनकी जो डिजीज़ कॉजिंग कैपेसिटी है उसको ख़त्म कर दिया जाता है या फिर कभी कभी इनको किल करके भी डाला जाता है। तो इस तरह से उनके थोड़े डिफरेंट फॉर्म में डाला जाता है ताकि वो आ, हमारे अंदर आके जब उनको वैक्सीन के फॉर्म में हमारे अंदर डाल रहे हैं तो वो हम पे डिजीज़ कॉज ना कर पाए। ओके तो यही सब चीज़ों के बारे में आप इस टॉपिक में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या बता रहा है? The principle of immunization और vaccination is based on the property of memory of the immune system. तो ठीक है, क्या कह रहा है कि ये जो Vaccination और Immunization की जो ये प्रॉपर्टी है ये किस पे बेस्ड है? ये इम्यून सिस्टम के मेमोरी पे बेस्ड है। ओके, तो इसको क्यों कहा जा रहा है कि इम्यून सिस्टम के मेमोरी पे बेस्ड है? तो इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि देखिए जो इम्यून सिस्टम है वही तो ये डिफेंस का काम करता है हमारे बॉडी के लिए, है ना? इम्यू जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे बॉडी के अंदर एंटर करते हैं तो उसको किल करने के लिए, उसको एलिमिनेट करने के लिए बॉडी से कौन एक्टिवेट होता है? इम्यून सिस्टम हमारा होता है, जिसको हिंदी में कहते हैं रोग प्रतिरोधक क्षमता, जो कि आजकल के डेज़ में बहुत ज़्यादा कहा जा रहा है कि इम्यून बूस्टअप करने के लिए ये खाएं ये रहें, ऐसा इस तरह से आपको कहा जाता है। क्यों? क्योंकि अभी जो ये कोरोना वायरस है ये क्या कर रहा है? ये डिजीज़ कॉज कर रहा है, ठीक है ना? कोविड नाइन्टीन डिजीज़ कॉज कर रहा है, बट अगर हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है तो हम उस डिजीज़ से क्या हो सकते हैं? लड़ सकते हैं। तो सेम वही बता रहा है कि जो इम्यून सिस्टम है उसके मेमोरी पे बेस्ड है कौन? Vaccination और Immunization. और मेमोरी कहने का मतलब ये नहीं है कि उसके पास दिमाग है, है ना? मेमोरी इसलिए कह रहा है क्योंकि ये जो जो भी वैक्सीन्स के फॉर्म में हमारे अंदर डिजीज़ कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म डाला जाता है वो क्या होता है, वो पहले हमारे लिए एंटीजन होता है, इसलिए आप देखते हो जैसे ही वैक्सीन लगता है तो थोड़ा सा फीवर आ जाता है या फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम, लेकिन ऐसा नहीं कि डिजीज़ हो जाता है, है ना। उसके बाद थोड़े दिन बाद इम्यून सिस्टम समझ जाता है भाई कि नहीं ये तो हमारे बॉडी का ही है, तो ये हमारे लिए अच्छा है, ठीक है। तो अब वो हमारी बॉडी में हो गया। अब सेम वही लाइक पोलियो का ही एग्जाम्पल लेते हैं, सेम पोलियो, पोलियो वैक्सीन हमको लगा, ठीक है ना। अब पोलियो वायरस जो है इन्वायरमेंट में है और वो हमारे अंदर अटैक कर रहा है, ठीक है ना। अब वो हमारे अंदर अटैक कर भी रहा है तो हमारे इम्यून सिस्टम को याद है, हमारे इम्यून सिस्टम में पहले से उस वायरस का जो है प्रेजेंट है, ठीक है ना। तो वो क्या करेगा, उसके लिए एंटीबॉडी फॉर्म करेगा और उसको किल करके हटा देगा। तो इसीलिए वैक्सीन डाला जाता है, क्योंकि अब पोलियो वायरस है तो उसको पोलियो वैक्सीन जो है वही तो उससे लड़ सकेगा, मतलब पोलियो वैक्सीन ही तो एंटीबॉडी प्रोड्यूस करके उससे लड़ सकेंगे। तो इस तरह से लॉजिक है, आपको ये सिर्फ चीज़ समझना है। तो वही कह रहा है कि ये मेमोरी पे बेस्ड है, okay. Then in vaccination a preparation of antigenic proteins of pathogen or inactivated weakened pathogen vaccine are introduced into the body. तो सेम वही बात बता रहा है जो मैंने आपको बताया कि Vaccination में एक प्रिपरेशन होता है एंटीजेनिक प्रोटीन्स का, ठीक है ना, एंटीजेनिक प्रोटीन्स का, जो कि किसके होते हैं, पैथोजन के ही होते हैं जो डिजीज़ कॉज कर रहे हैं। तो उनको इनएक्टिवेटेड फॉर्म में डाला जाता है या उनको वीक करके डाला जाता है हमारे बॉडी में, okay. Then the antibodies produced in the body against the antigen would neutralize the pathogenic agents during actual infection. फिर बता रहे हैं कि अब एंटीबॉडी जो हमारे बॉडी में प्रोड्यूस होता है, ये जो एंटीजन आए हैं उनके लिए, तो क्या हो जाते हैं, न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, okay. Then the vaccine also generate memory B and T cells that recognize the pathogen quickly on subsequent exposure and overwhelm the invaders with a massive production of antibodies. फिर बता रहा है कि हमारे जो इम्यून सिस्टम है उसमें दो टाइप के सेल्स प्रेजेंट होते हैं, that is B cells and T cells. B cell for bone marrow, T cell for thymus, okay. तो ये जो सेल्स होते हैं ये क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन करवाते हैं एंटीबॉडीज़ का। जो एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन है वो स्पेशली करता कौन है, बी सेल करता है और टी सेल उसकी हेल्प करता है एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करने में, okay. Then if a person is infected with some deadly microbes to which quick immune response is required as in tetanus, we need to directly inject the preformed antibodies or antitoxin, a preparation containing antibodies to the toxin. तो यहाँ पे क्या कह रहा है आपको कि कभी-कभी कोई डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म हम पे अटैक कर रहा है, जैसे कि यहाँ पे आपको कैसे बताया टेटनस। टेटनस के केस में क्या होता है, उस टाइम पे हमको क्विक इम्यून रिस्पॉन्स की ज़रूरत होती है, ठीक है ना। तो ये क्विक इम्यून रिस्पॉन्स हमको कौन देता है, तो पहले से ही लैब में प्रिपेयर रहते हैं कुछ एंटीबॉडीज़, ठीक है ना। उन्हीं एंटीबॉडीज़ को एक और वर्ड दिया गया है, अगर आप यहाँ ध्यान से देखें, इनको क्या कर कहा जा रहा है, प्रीफॉर्म एंटीबॉडीज़ भी कहा जा रहा है और एंटीटॉक्सिन भी कहा जा रहा है, ओके। ये एंटीटॉक्सिन है क्या, a preparation containing antibodies to the toxin.
Then ये जो एंटीबॉडीज़ हैं इसको डाला जाता है ताकि क्या हो, क्विक इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट हो और टिटनस जो है, अ, मतलब जो भी प्रॉब्लम हो रही है वो ना हो पाए। ओके, तो इस टाइप का जो Immunisation होता है उसको क्या कहते हैं, पैसिव Immunisation, जिसमें इंस्टेंटली क्विक इम्यून रिस्पॉन्स की ज़रूरत होती है। तो वही चीज़ यहाँ पे आपको बता रहा है कि if a person is infected with some deadly microbes in which quick immune response is required as in tetanus, we need to directly inject the preformed antibodies. Okay, तो कुछ डेडली माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे ही हमारी बॉडी में अटैक करते हैं उस टाइम क्विक इम्यून रिस्पॉन्स की ज़रूरत होती है। तो उस टाइम पे क्या होता है, जो पहले से ही एंटीबॉडीज़ बने हुए हैं या फिर उसी को एंटीटॉक्सिन भी कहते हैं, तो उसको हमारे हमको इंजेक्ट कर दिया जाता है। आप देखते हो ना, आपको लोहे से चोट लगती है या फिर कोई भी आप गिर जाते हो, बहुत ज़्यादा गाड़ी से चोट लगी किसी, तो आपको फट से क्या बोला जाता है, टिटनस का इंजेक्शन लगवाइए, है ना। तो वो जो टिटनस का आपको इंजेक्शन लग रहा है that is what, वो आपको क्विक इम्यून रिस्पॉन्स देगा, जिसको क्या कहते हैं, पैसिव Immunisation कहते हैं। ओके, वैसे ही स्नेक बाइट करता है तो उस केस में भी होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे बता रहे हैं, even in cases of snake bite the injection which is given to patient contain preformed antibodies against the snake venom. This type of immunisation is called passive immunisation. Okay, जैसे ही सांप काटता है उस टाइम पे हमको, अ, कुछ एंटीबॉडीज़ की ज़रूरत होती है, तो जल्दी से हमको वो एंटीबॉडी दिया जाता है, प्रीफॉर्म एंटीबॉडीज़, उसी को क्या कहा जा रहा है, अ, पैसिव Immunisation कहा जा रहा है। Okay, Then recombinant DNA technology has allowed the production of antigenic polypeptides of pathogen in bacteria or yeast. फिर बता रहे हैं आर डी एन ए टेक्नोलॉजी, इसके बारे में आप पढ़ेंगे, आपका दो चैप्टर है बायोटेक्नोलॉजी के ऊपर, उसी में आपको रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बताया जाएगा। तो री रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या करता है, अलाउ करता है एंटीजेनिक पॉलीपेप्टाइड्स को बनाने में। मतलब ये जो वैक्सीन्स वगैरह बनते हैं ये सब कौन करता है, ये जो बायोटेक्नोलॉजिस्ट है वही करवाते हैं, ठीक है ना। और कैसे करवाते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू करवाते हैं। तो अभी आप बस इतना याद रखिए कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू वैक्सीन्स को प्रिपेयर किया जाता है। ये जो, अ, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को लेके जो वैक्सीन प्रिपेयर किया जाता है वो कैसे किया जाता है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, इसी को आर डीएनए टेक्नोलॉजी भी कहा जाता है। ओके, तो आप इस चीज़ को याद रखिएगा। बायोटेक वाला जब टा-, चैप्टर हम पढ़ेंगे तो आपको मैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के ऊपर पूरा एक टॉपिक है बड़ा सा, वो आपको एक्सप्लेन करूँगी। Okay, then vaccines produced using this approach allow large scale production and hence greater availability for immunization. Example, hepatitis B vaccine produced from yeast. फिर बता रहा है कि इस आर डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू वैक्सीन्स प्रोड्यूस कैसे, मतलब इसके थ्रू लार्ज अमाउंट में हम वैक्सीन को प्रोड्यूस कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल बता रहा है कि हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन जो है वो किसके थ्रू प्रोड्यूस करवाया जाता है, ईस्ट के थ्रू। ओके, देखो ये छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये ईस्ट है या फिर आपका दूसरा बैक्टीरिया है, इन सबको क्यों लिया जा रहा है, क्योंकि ये लोग क्या होते हैं, छोटे से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, ये बहुत ज़्यादा जल्दी अपनी पॉपुलेशन बढ़ाते हैं। तो जितना ज़्यादा जल्दी जल्दी इनकी पॉपुलेशन बढ़ेगी उतना ज़्यादा जल्दी जल्दी वैक्सीन जो है उसका अमाउंट भी बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि देखो आर डी एन ए टेक्नोलॉजी का एक आपको बता देती हूँ कि आर डी एन ए टेक्नोलॉजी में होता क्या है कि रिकम्बाइन किया जाता है एक अलग डी एन ए को, ठीक है ना। तो बस इतना याद रखिए। और फिर उसको एक होस्ट में डाल दिया जाता है। तो होस्ट कौन है, लाइक बैक्टीरिया है, ईस्ट है, बैक्टीरियोफेज है, कुछ भी हो सकते हैं। और उनमें डाला जाता है ताकि उनके अंदर जो वो वैक्सीन का फॉर्म डाला गया है वो जल्दी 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 क्या हो, उसका प्रोडक्शन हो पाए। जैसे जैसे बैक्टीरिया या जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो अपना पॉपुलेशन बढ़ाएगा, वैसे वैसे वैक्सीन का भी पॉपुलेशन बढ़ेगा। ओके, तो इस चीज़ को आप बायोटेक वाले चैप्टर में और ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। एक बार मैं आपको रिवाइज करवा देती हूँ Vaccination और Immunisation। तो देखिए याद रखिएगा कि Vaccination और Immunisation जो है वो मेमोरी, इम्यून सिस्टम के मेमोरी पे बेस्ड है। इम्यून सिस्टम में दो टाइप के सेल्स प्रेजेंट होते हैं, that is B and T cells, जिसमें बी सेल्स जो होता है वो एंटीबॉडी प्रोड्यूस करता है, टी सेल उसकी हेल्प करता है एंटीबॉडी प्रोडक्शन में। ओके, देन ये जो वैक्सीन्स होता है इसमें क्या होता है, इसमें वही माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो डिजीज़ कॉज करने वाले रहते हैं, बट उनकी डिजीज़ कॉजिंग कैपेसिटी को हटा दिया जाता है, उसको वीक कर दिया जाता है, एटीन्यूएट कर जा-, दिया जाता है या इनएक्टिवेट कर दिया जाता है, ताकि वो हमारे बॉडी में आए तो डिजीज़ कॉज ना करे। ओके, और फिर जब वो हमारी बॉडी में ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं तो बाहर से कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म आता है तो वो क्या होते हैं, आगे खड़े हो जाते हैं और फिर उनसे अ, मतलब जैसे आप कह सकते हो फाइटिंग करके उनको हटा देते हैं, हमारे बॉडी से किल कर देते हैं। ओके, फिर आपने एक पैसिव Immunisation के बारे में देखा कि पैसिव Immunisation क्या होता है। इंस्टेंटली अगर हमको इम्यून रिस्पॉन्स की ज़रूरत होती है तो उस टाइम पे इंजेक्शन के थ्रू हमारे अंदर कुछ Immunisation किया जाता है जिसको पैसिव Immunisation कहते हैं। जैसे कि आपकी बुक में एग्जांपल दिए टेटनस का, स्नेक वीनॉम का। ओके, तो इस केस में क्या होता है, बहुत ज़्यादा जल्दी हमको इम्यून रिस्पॉन्स की ज़रूरत होती है, तो उस टाइम पे हमको जो प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज़ हैं या फिर उसको एंटीजेनिक पैथोजन भी कह सकते हैं या फिर आप उसको एंटीटॉक्सिन भी कह सकते हैं, तो उसी को हमारी बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है जिसको क्या कहा जाता है, पैसिव Immunisation। ओके, अब ये जो वैक्सीन्स वगैरह बनता है इसको लार्ज अमाउंट में बनाने के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, इसको किया जाता है आर डी एन ए टेक्नोलॉजी का, जिसको कहा जाता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। ओके, आरडीएनए टेक्नोलॉजी में, अ, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का यूज़ किया जाता है ताकि उनकी पॉपुलेशन जैसे जैसे बढ़े उसी तरह से वैक्सीन्स का प्रोडक्शन भी हो। ओके, तो ये था आज का टॉपिक। अब नेक्स्ट क्लास में मैं आपको एलर्जीज़ के बारे में बताऊंगी। So today's class is over. If you have any problem then you ask me on comment box. Okay, so thank you, have a nice day and keep studying.